तू मेरी जिंदगी का अभी तक का सबसे जादा घाटिया एक्सपरिमेंट रहा है मैं तुझे अभी के भार निकाल रहा हूँ अरे टोनी सर प्लीज एक मोगा दीजे मुझे हमेशा तुने मेरी नाग कटवाई है जब देखो यहां पर काम बेगारता रहता है मुझे तेरे जैसा हल्कबस्टर बिल्कुल नहीं चाहिए अब मैं दुनिया का सबसे बड़ा जाएंट आइमेंट का सुट बनाऊ गए मुझे नफरत हो गई यह अल्कबस्टर के सूटों से निकल जाया से तेरी वज़ा से मेरी अवेंजर से दोस्ती तूट गई नहीं टोनी सर आप अरबात का इल्दाम मुझे पर क्यों लगा रहे हैं प्लीज तोड़ा सोचिये तो सही मैंने आपके हमेशा मदद करने कुछ किया है निकल जाया से पूरा मूर खराब कर दिया और नो दोस्तो मेरे टोनी सर ने आज मुझे बाहर निकाल दिया मैं तो अपाईस बन गया तेरी मनत कोई नी करेगा क्या है घाईस आप सभी मेरी मनत नी करेंगे प्लीज मेरी मदद कीजिए इस विडियो को लाइक करके और चैनल सब्स्राइब करके मैं टोनी सर को दिखा मैं लाचार नहीं हूँ, मैं दुनिया का सबसे बड़ा जाहें टलकबस्टर बनूँगा, फिर लोग मेरी हिज़त करेंगे, लेकिन मैं कैसे करूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, आस तो मज़ा ही आ गया, मैंने उस मुसीबत को बाहर निकाल दिया, और इतने बड़िय बड़िये सूट बी चुरा लिए, एक मिनट दोस्तो ये क्या, टोनी सर अटने बड़िये सूट जाहें से ले आए, अभी तो इन्हों ने मुझे बस मार के बगगाया था, इन्हों ने चورी किया, क्या, अस तो मैं माला माल होने वाला हूँ, मैं दुनिया का सबसे बड़ा बाइरन मैन का सूट बना कर या खरीद कर रहा हूंगा बस मुझे वो मेरी स्पेशल गन मिल जाए उसके बाद मुझे दुनिया का सबसे अमीर और ताकतवर जाने डाइमेंड बनने से कोई रोक नहीं सकता अच्छा हूँ मनूस मेरी जिंदगी से चला गया जाविस इन सूट क जो टोनी सर बोल रहे हैं कि वो दुनिया के सबसे बड़े जाएंट आइरन मैं बन जाएंगे मुझे चुपकर देख लाओगा मेरी लेब में तो कोई अरे बापरे या शायद रात मैंने गंच छोपाने के लिए यहां रख दियोगी अब जाओंगा और जाकर माला माल हो जाओंगा गाइस लगता है टोनी सर आ रहे हैं अब हमें पता चली जाएगा कैसल में इन खतरनाक सूटों के साथ यह क्या करने वाले हैं अगर यह गन मुझे मिल गई तो मैं भी अमीर हो सकता हूँ यह मारा क्या बात है मेरे पास पूरे सौ मिलियंटर हो गे जाविस उस वेब साइट का पासवर्ट जल्दी औरे वा जाविस तुमने साइट अलोग भी कर दी उपर लिख रहा है आईरन मैं एज सूट शॉट शॉप चलो इस साइट का सबसे महंगा सूट खरीद के देखते हैं अरे वा यह तो हो बहू मेरे माक 85 जैसा है खयार इसके फीचर्स और साइज बड़े हो तो मज़ा आ जाए अरे बाप्रे गाईज यह क्या टोनी सर की एज पहले 35 थी अब तो यह 31 करोड साल के हो गए टोनी सर टोनी सर मैंने सब कुछ देख लिया आपने कैसे अपने आपको इतना बड़ा बनाया सर प्लीज मुझे वाली गंदे दीजिए मैं आपको बहुत सारे पैसे लाके दूँगा अपना साइस भी बड़ा लूँगा अरे मुझे तेरी मदद की जरुरत नहीं है चुपचाप निकले यहां से हां पूरी दुनिया मेरी मदद कर सकती है तो मैं तिससे मदद के लूँ अरे नहीं प्लीज सर एक मौका तो दो अरे कोई तुझे मौका नहीं देगा गाइस प्लीज टोनी सर को समझाओ कमेंट में असले को अगर आप चाहते हो वो मुझे जॉब पर रख लें कोई जॉब वाप नहीं मिलेगी आज के बाद यहां मिला पंप से उड़ा दूगा सम काइस देखिए टोनी सर अपनी खुशी में मगन है इसलिए इनोंने अपनी गन नीचे छोड़ दिये मेरे पास एक आइडिया है वैसी मैं छोटा सा हूं यह मुझे देख नहीं पाएंगे क्योंकि टोनी सर गमंडी हो गय है इसलिए यहां पर मैं जल्दी जाता हूं और इन गल सही का मैं तो टोनी को मार दूंगा ambulance लुटा में तो घेटेदा हूं यह गार लो 는र पेस कॉम्झे के रिशा हूं यह यहां पर 40,000 में एक ऐसा बस्गाूल आफ मैं ஜू मिल जाएगा चलो मैं इसको भाई करके दिखता हूँ, यह क्या मैंने इसको भाई, अरे वा, मैं तो यहाँ पर 5000 साल का हो गया, क्या वात है गाईस, टोनी सर तो मुझसे खुश हो जाएंगे, पापा जी आप बहुत बुले, मुझे आपसे बात नी करनी है, मेले को ममी के पाथ जाना है, हल को बारा गौड बनने है, हल्क गौड बनने है, वो अपनी दोस्त हो गई, अवेंजर्स के सारे सुट चुरा रहा है, यह बहुत जादा गलत है, मुझे टोनी सर से यहाँ पर, जितने भी हल्क सर के सूट ह्याँ वह बावस लानने हूंगे, जिनसे कि उनका बेटा नी की अब मुझे यहां पर टोरी सर शोल जरने की ज़रोगी है, हाँ हाँ हाँ, मजा गया, मैंने हलकी फैमिली के सारे छोटे से लेकर बड़े तक सूट चुरा लिए, हरे बापरे गाइस, मैने सो सूचा था, यहां पर टोरी सर ने कोई थोड़े मोड़े चुरा होगे, इनोंने त मैं याद है लास टाइम मैं इसे खुशे हो ज़रा तो मैंने जमीन पर रख दी थी अरे बापरी गाईस मैंने तो वो गन चुरा ली थी अब टोनी सर को शायद पता चल जाएगा जड़ा देखते हैं जाविस मेरी गन का पर है अरे यार यार ये गन तो मेली नी रही है शायद हो सकता है मैंने अपने बेडरूम में रख दी हो अरे यार मैं भी कितना भुलक कड़ो गया हूँ अपनी स्पेशल गन को ही लगकर भूल गया है कोई नी चाविस तुम सूट प्रटेक करो मैं जाता हूँ और जाकर डूनता हूँ क्या पता कोई गन मुझे माँ पर मिली जा है अब यह मुझे दूर नहीं जाएंगे बस यह बड़ा वाला सूट बहुत भारी है यार इसको थोड़ा ध्यान से मुझे अटेच करना होगा जिससे कि यहां पर सारे सूटों को मैं एक बार में अटेच करके यहां से ले जा पाऊँ एक मिनट यह बाहर से कैसी आवाज है अरे बापरे यह सारे सूट अपने आप वहां कैसे पहुंच गए ओ असल में यह मनूस गोल्डन हल्क बस्टर यहां पर आया है हैं गोल्डन हल्क बस्टर तू पहले से तना बड़ा कैसे हो गया टोनी सर देखी मेरी एच बढ़ गई अच्छा तो गंतूने ही चुराई मैंने तुससे काता अगली बार मुझे स्टाक मैंस ने में दिखा तो यह बरबात कर दूँगा अरे बापरे अल्क सर अल्क सर में रंजा कर रहा है प्लीज मुझे जाने तो टोनी सर नहीं जाने देऊंगा यह ले हाँ चल अब चुप चाप यहां पर यह गोल्डन हल्क बस करेंगे और नहीं इन सूटर को पैसों में कर पाएंगे और काफे जादा बड़ा जिंदा पहले सूट चुराए उस बच्छे को पकड़ा खेर कल सारे सूटर को करके और भी बढ़िया जायंट एन एड़ डायमेंड का सूट खरीदूंगा अरे दोस्तों मैं टोनी सर को और जादा गवेंडी और ताकतवर नहीं होने दे सकता इसलिए मुझे अभी अभी सारे सूट चुराने होंगे इन गाइस यतने सारे सूट हैं मैं इन सभी को अपने साथ कैसे लेके जाओं एक आइडिया है मैं टोनी सर का ट्रक चुरा लिता हूँ इस ट्रक में ही वो इन सभी सूट को मैं इनके असली मालिक तक पहुचा दूँगा उसके बाद गोल्डन हर्क बस्टर और जादा बड़ा हो जाएगा और टोनी सर को पता भी नहीं चलेगा जल्दी जल्दी करता हूँ यहां पर जितने भी सूट हैं सारे के सारे ट्रक में लोड कर लिता हूँ फाइनल पापा जी आप बहुत बुले हैं मैं आपके बात नहीं करूँगा अरे हल्क का बच्चा हल्क से दूर जला जाएगा हल्क पागल हो जाएगा अरे देखिए हल्क सर मैं आपके सारे सूट वापस रहा है अले अंकल जी आपने तो कमाल कर दिया पापा जी जल्दी इनको देगा तेंक्यू सो मच हल्क सर इतने में तो मैं बड़ी आसा कोई हल्क बस्टर का गोल्डन सूट करें लूगा चलो जल्दी चलते हैं और जाकर अपने फॉन में वो वेबसाइट खोलते हैं यहां पर कोई भी निया आएगा जल्दी से काम करता हूँ निकालता है वाली व सूट को भी वापस से पीछे चोड़ना है इसलिए दोस्तो हम अपना और एज बढ़ाएंगे जिससे की टोनी सर आगे जाके मुझसे माफी मांगे और वो मुझे अपना पार्टनर बना ले अच्छा वच्छे तेरी इतने हिमत अरे बापर है क्या यह तो सामने से टोनी सर आ रहे हैं ओ नो टोनी सर आप यह क्या कर रहे हैं मुझे सब पता चल गया के तू रात कैसे बागा तूने मेरे ट्रक चुरा है उसके बाद सारे सूटों को लोड करके तूने हलकों वापस भी कर दिया लेकिन कोई बात नहीं अब यह तिरा जाएंट रालसूट मैं तुस्स मैंने तुझे बनाया है और तू मुझे से आगे नहीं बढ़ सकता अरे नहीं टोनी सर आप गमंडी होगे हैं यह ले मैं यहाँ पर तेरे सूट के जितना भी सोना है मुझे सब को यहां पर बाहर निकालूगा तुझे टीन का डबबा बना दूगा उसके बाद उन पैसों क अस्तुमाल करके दुनिया का सब से बड़ा जाएंट एंडेर आर्मन का सूट भी खरीदूगा नाई प्लीज प्लीज टोनी सर मुझे चोड़ दीजिए जावस यहां पर प्रिक्रिया स्राट करो मैं जल से जल इसके सारे सूट के सोने को निकालना चाता हूं नहीं टोनी सर कोई तेरी मदलत नहीं करेगा बच्चे मैं यहां पराण नहीं मानुगा मुझे भागना होगा आई भगो ने कहां भाग रहे है गाईस मुझे असल में यहां पर अपना साइस बढ़ाना होगा एक मिन दोस्तों यह क्या तेरी गन तो वहीं रेगी ओ नो उस गन के बिना मैं किसी भी चीज को पैसो में गनवट नहीं कर सकता है बच्चा भग गया गन तो दे गया अब इस गन के स्तमाल से ही मैं उसको पैसो में गनवट कर लोगा नहीं गाईस इस से पहले की टोली सर उस गन को ले मुझे वो गन चाहिए लेकिन यार उसके लिए मुझे अपना सूर तेले ठीक करना होगा आइडिया मैं एक काम करता हूँ मैं आ गया दुनिया के सबसे ज़्यादा खतरनाक इलेक्ट्रिक हाउस पर जो की वाइन वुट पर पड़ता है पच्छे तेरा को कुछ नहीं मिलेगा अरे बापरे यहां पर तेक सिक्यूरिटी गार्ड है सौरी मुझे तोनी सर की बैंड बजाएंगे चलो गाईज अब जल्दी चलते हैं और जाकर उन से हमारी स्पेशल गंचीन के हम उनी के जाएंट सूट को पैसों में करेंगे जिससे एक बढ़िया वाला और भी बढ़िया एज का गोल्ड एनलग बसर का सूट करी देंगे अब तू यहां वा गाईज देखिए टोनी सर को वो बिचारे कितने से होगे और मेरे पास 180 मिलियन डॉर आ चुके हैं वाईज अब ही काम करते हैं चल्दी से अपना स्मार्टफोन निकालते हैं और यहां पर दिखाते हैं टोनी सर को के मैं क्या कर सकता हूँ तो कभी भी यहां पर सफल गो बन गया इतना ही दोस्तों मैं अवेंजर्स का नए लीडर भी बनुगा और अवेंजर्स को यहां पर सब को सपोर्ट करूँगा ना यह बच्चे मैं तुझे चोड़ोंगा नहीं बाकी गाईज आपको स्क्रीन पर वीडियो देख रहे हैं वो भी देख लीचे बहुत मजा आग थैगा थैगा थैख की वेजरी